दोस्तों, बहुत से स्टूडेंट ने हमसे पूछा है कि सर फर्स्ट वीक का first round का काउंसलिंग कब होगा, second round का काउंसलिंग कब होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो दोस्तों बन रही है हमारे साथ। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेंगी। तो दोस्तों यहाँ पे इस चैनल पे आपको सबसे पहले पॉलिटेक्निक से रिलेटेड हर एक न्यूज़ बताई जाएगी, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा है काउंसलिंग इवेंट्स और डेट, ठीक है। तो first round registration and payment of registration fees, यानी कि first round जो रजिस्ट्रेशन होगा यानी कि काउंसलिंग और फीस जो उसमें भरी जाएगी वो सेकेंड वीक ऑफ जून में, यानी कि जून के सेकेंड वीक से मान के चलिए कि 10-12 जून से स्टार्ट हो जाएगा first round का काउंसलिंग। अब दूसरे पे आता है कि first round चॉइस फिलिंग, मतलब इसमें क्या होता है कि आप जो कॉलेज डालेंगे, फिल करेंगे, जो जो कॉलेज और जो जो ट्रेड होगा उसमें इस चॉइस फिलिंग में आप उसको फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो वो सेकेंड वीक ऑफ जून ही में होगा, ठीक है। और उसके बाद आता है कि first round चॉइस लॉकिंग, मतलब वो लॉक करके देगा कि कौन सा कॉलेज आपको लॉक हो गया है। जो मान लीजिए आप 4-5 कॉलेज डालते हैं, उसमें से कोई एक कॉलेज आपका लॉक करके आपकी स्क्रीन पे भेजा जाएगा, तो वो वही होता है चॉइस लॉकिंग। और चॉइस लॉकिंग में वही कॉलेज भेजा जाएगा जो आपने फिल किया होगा, ठीक है। जिस जितने कॉलेज में से कोई एक कॉलेज लॉक करके भेजा जाएगा। फिर देखिए, फिर आता है कि first round of seat allotment result and submission of seat expectation expect acceptance fees, ठीक है। तो इसमें आपको जो लॉकिंग वाला कॉलेज मिलेगा उसमें आपको सीट एक्सेप्ट करना है, ठीक है, और उसका फीस जमा करना है और उसमें एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो वो फोर्थ वीक ऑफ जून में होगा, ठीक है। अब, अब आता है कि first round reporting at allotted college, यानी कि जाकर वहाँ पे बहुत सारे काम होते हैं, जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है और बहुत सारे काम होते हैं, तो वो लास्ट वीक ऑफ जून में होगा। तो यानी कि यहाँ पूरी प्रोसेस ख़त्म होती है first round काउंसलिंग की। अब आता है बात second round काउंसलिंग की, तो वही बात आती है कि second round registration and payment of registration fees वो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में, यानी कि काउंसलिंग second round जो काउंसलिंग होगा वो जुलाई के फर्स्ट वीक में होगा। मान के चलिए 7-8 तारीख को, जुलाई के 7-8 तारीख को first week of counselling second round counselling शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरे पे आता है second round चॉइस फिलिंग, मतलब उसमें आपको चॉइस फिल करना होगा कि कौन सा कॉलेज आप लेंगे, कौन सा ट्रेड लेंगे, उसमें आपको फिल करके ऑनलाइन, और काउंसलिंग की प्रक्रिया ऑनलाइन होगी, ठीक है। तो आपको ऑनलाइन बताना होगा और जो आपको जो फॉर्म भरे होंगे वो आपका चॉइस लॉकिंग करेंगे, ठीक है। अब second round चॉइस लॉकिंग चॉइस लॉकिंग वही या, यानी कि जो कॉलेज आपने फिल किया होगा चॉइस फिलिंग में वो लॉक करके एक कॉलेज आ जाएगा और एक ट्रेड से कि मान लीजिए आपने बहुत सारे कॉलेज डाले होंगे उसमें से एक कॉलेज कोई लॉक करके आ जाएगा। फिर second round जो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आएगा, ठीक है। Second round of seat allotment result and submission of seat acceptance fees, ठीक है, तो वो सेकेंड वीक ऑफ जुलाई में आएगा, जिसमें आपको एक्सेप्टेंस फीस देना होगा और तमाम जो प्रक्रिया अलॉटमेंट जो होगी आपको एक्सेप्ट करना है, सीट को लॉक करा देना है कि हाँ हमने यहाँ पे एडमिशन लेना है, ठीक है। अब second round reporting at allotted college, यानी कि वहाँ पे जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह कार्य जो होगा वो कराना होगा आपको सेकेंड वीक ऑफ जुलाई में। और अभी तक यहाँ पे थर्ड काउंसलिंग का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है, जब इन्फॉर्मेशन देता है तो सबसे पहले आपको हम ये न्यूज़ देने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।